नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर वरॉन राजपूरिया डिपार्टमेंट अगत्तंत्र और आज का जो टॉपिक है वो बाकि टॉपिक से थोड़ा सा हट कर है आज हम लोग बी एमस थर्ड एयर के पार्ट इस की सुरुवात कर रहे हैं जहां पर हम लोग टॉक्सिकोलोजी या अ उसका डिसक्सन करेंगे और उसके बार में जानेंगे तो शुरू करते हैं अगत्तंत्र के परिज़ाइसा अगत्तंत्र का परिजा है इन्ट्रॉडशन ऑटॉक्सिकोलोजी तो आयर्वेध में इसको क्या बोला गया है यहां पर जानते हैं तो जैसे कि आप लोग स्ट्ट आइरवेद के आठ अंगों में से एक अंग है, तो हमारे जो आइरवेद है उस वहाँ पर आठ अंग बताये गया है, अस्टांग, तो उस अस्टांग में से एक जो अंग है वो है अगत्तन्त, है ना चरक अचारी ने इसको विश्गर, वैरोधिक, प्रशमनन, प्रशमन तथ आचारे वागभण ने दंस्टा चिकित्सा के नाम से इसको संबोधित किया है, शल्य है शला के काय चिकित्सा, भूत विद्या, कौमार बृत्य और छटवा है अगत्तन्त, इसके अलावा रसायन तंत्र और वाजीकरन, तो यह जो अस्ट अंग है, आठ अलग-अलग जो अ अंग है, आएरवेट के उसमें से एक अंग अगज तंत्र या टॉक्सिकोलोजी है, तो हमारा जो पार्ट है, पूरा जो सिलेबस है, वो अगज तंत्र के उपर ही डिपेंड होगा, तो इसका इतिहास जानते हैं कि यहाँ यह इसको सबसे प्सरवृत हम कहां बोला गया था कैसे इसकी उत्पत्ति हुई कहां से इसका वर्णन मिलता है, तो वेद आयूरुवेट तथा आयूरुआद के बाद भी सम्स्रीत की संहीताओं में अगत तंत्र का वर्णन मिलता है, अथर्वृब जो है, आयूरुभेट को अथर्वीट का उपवद माना गया है, और अ थर रमायन में सर्प दंस की चिकित्सा में वनोशधी के उपयोग के बारे में भी वर्णन मिलता है ये युद्धकंड में दिखाया गया है इसके अलावा महा भारत में भी कारकोटक नामक सर्प द्वारा राजा नल में प्रमानित मात्र में दंस करा कर व्यादि छमत तोत्पन कर संहिता है इसके अलावा है सुस्तृत संहिता जो आईरवेत का संहिता है यहां अगत्तंत्र की मूल संहिता है जिसमें संपून कल्प स्थान अगत्तंत्र के लिए समर्पित है एक कल्प स्थान है सुस्तृत संहिता में एक स्थान पूरा कल्प स्थान है जहां पर सिर्फ और सिर्फ अगत तंत्र के बारे में ही बताया गया है सारी चीज़े वैसे ही चरक सहीता में चिकित्सा इस्थान विष चिकित्सा अध्याए 23 एब मदात्य चिकित्सा अध्या 24 अगत तंत्र के लिए समर्पित है तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ विष और उसके प्रतिरोध या उसके antidote आत्तारी चीजें इसमें डिस्क्रिफप्वाने मिलता है वैसे ही अस्टांग संग्र है उत्तृतांत्र में अध्याय 35-38 चीकटसा के लिए वीस्टिकटसा के लिए पूरी चीजें आनकारी दी ए गई है तो आपने देखा कि बहुत सारे समहिता है जैसे पूराने समहिता है और संस्कृत की रचनाये हैं जहां पर अगर तंत्र या विश्च से संबंदीत बहुत सारी जानकारियां तो आपन जानते हैं अगद तंत्र की विद्पत्ती, जिस सब्द की विद्पत्ती जानते हैं अगद तंत्र जो है दो सब्दों से मिलकर बना है, जैसे अगद और तंत्र अगद याने अ प्लस गद अब गद सब्ति की वित्पत्ती गद धातु में अचपत्य लगने से होती है और गद में अउपसर्ग लगने से अगद बनता है अगद और तंत्र इन दोनों में समायोजन से ही दोनों को मिला देने पर अगद तंत्र बना है अब अगर इसको निरुक्ती को देखें तो गद का अर्थ होता है विष, यह जो है समाजने वाली सीज़ है, गद का मतलब होता है विष, और आ का मतलब होता है अपोजिट, गद का मतलब विष, अर्था जो विष का अपोजिट हो, गद का अर्थ विष, और अगद का अर्थ विश का निरहरन करने वाला और तंत्र का अर्थ है तकनीकी प्रक्रिया ठीक है अ मिन्स अपोजिट गद मिन्स विश अ गद को मिला दिये तो जो विश का निरहरन करे अ गद मतलब विश का अपोजिट या एंटीडोट ठीक है अ मिन्स अपोजिट, गद मिन्स विश, अ अपोजिट, गद विश, अगद, अगद का मतला विश का निरहरन करने वाला, गद शब्द का अर्थ होता है, रोग पीड़ा या विश, अमर को उसके नुसारभी व्याधी या रोग को गद कहा गया है, इसलिए अगद शब्द की व्याध्या, इन सारे चीज़ों से की जा सकते हैं, लाइक नास्ती गदो यश, अर्थात रोग रहित, अत्वा नास्ती गदो यश्मात, अर्थात अगद शब्द का अर्थ, विश्नास करने वाला द्रव के रूप में लिया जाना चाहिए, और तंत्र, त्रायते शरीरा मन निती तंत्र, इसका मतलब होता है, जिसके दोरा सरीर की रक्षा की जाए, उसे तंत्र कहते हैं, अब अगद तंत्र, यह जो पूरी तंत्र बना अगद तंत्र, ठीक है, प्लस गद प्लस तंत्र, अगद तंत्र जो बना उसकी परिवासा, तो अगद तंत्र नाम सर्प कीट यहां पर सर्फ कीट लूता मुशक आधी दंश्टा जो विश्ट है उसके उप्षमन के लिए सास्त्र में जो विश्टरित वर्णन मिलता है उसे अगत तंत्र कहते हैं तो अगद तंत्र के अंतरगत इन सारी शीजों को हम पढ़ेंगे जो इसमें कही गई है जैसे कि सर्प है कीटा, लूता, मुशक, आधी, दंस्टा जोविश है और इसके अलावा जो संयोगत जोविश है उसके बारे में उसके पूरी डिटेल और उसके उक्षमन के बारे में स सारी शीजें हम लोग पढ़ेंगे और इनका जो वर्णन सास्त्र जी सास्त्र में विश्त्रित वर्णन मिलता है उसे अगद तंत्र कहा जाता है यह स्लोग बहुत इंपोर्टेंट है इसको आप लोग याद रखेगा एक बार में और बलता हूँ अगद तंत्र नाम सर्पकीटलूता मोशकादिदस्ट विश्वयंजनार्थम विविद विश्वय संयोगों प्रशवनार्थम चा अगदो विश्वपतिकारा तदर्थ तंत्रम अगद तंत्रम दलहन ने क्या बूल है कि जिस सास्त्र में बहुत से अगदों या विशखन योगों के द्वारा विभिन विशों के निराकरण का वरणन हो उसे अगद तंत्र कहते हैं मतलब अगद विशखन योग तीक है जो इंटीडोट जो ऐसे कॉंबिनिसंस है ऐसे फॉर्मूलिसंस है जिनका वरणन है ऐसे सात्र में उसको अगद तंत्र कहते हैं अगद तंत् विशा चारकता जिसे नीचे वर्णित विविद नामों से जाना जाता है लाइक विश तंत्र विज्यान जिसमें विश एवं उसके चिकित्सा विशयक अध्यान किया जाता है दंस्टा चिकित्स विज्यान जिसमें दंस्टा से उत्पन विश एवं उसके चिकित्स विश्य करध्यान किया जाता है और है विश विद्यकला जिसमें विश निवारन के लिए प्रभावी मंत्रों से की जाने वाली चिकित्स विश्य करध्यान किया जाता है इसके अलावा विश गर्व रोधिक प्रशमन विज्ञान जिसमें गर्विश सहित सभी विशों का एवाम उसके चिकित्स विश्यक अध्यान किया जाता है अब अपन आते हैं modern part में तो modern part में अगर तंत्र को toxicology से अपन compare कर सकते हैं तो आपन उसके बारे में जानते हैं toxicology की history क्या बोलती है toxicology worst rank as one of the oldest practical sciences because humans from the very beginning needed to avoid the numerous toxic plants and animals in their environment जब शुरुआत ही हुए और जब मनुष्य संसार या इस प्रिथ्वी में आया तो उस समय ही यह जो plants थे या animals थे जो की toxic थे जिन में toxicity पाये जाती है तो उनसे बजने के लिए इंसान को ज़रूरत है इनकी जानकारी के बारे में जो उसके आस पास उसके environment में available थे और आज का जो है the presence of toxic agents the presence of toxic agents in animal and plants was known to the Egyptian and Greek civilizations जो Egyptian and Greek civilizations थे उनके द्वारा जो उनको जानकारी थी आज के date में जो भी चीज़े अवैलेबल है जो poisonous things जो plant में और जो poisonous things animals में जो अवैलेबल है उसके बारे में Egyptian and Greek civilizations को उसी समय से वालूम था the Greek and Roman civilizations knowingly used certain toxic chemicals and extracts for hunting, warfare, society and murder अब आप सोचिए कि उस समय जो Roman civilizations थे या Greek civilizations थे जो वहाँ उस समय के जो व्यक्ति थे वो उनको मालूम था कि कौन सा plant toxic है या poisonous है या कौन सा animal poisonous है और उसके जो poison है उसको ये लोग अपने hunting के लिए शिकार के लिए यूद्ध के लिए मरने या मारने के लिए उस समय उलोग प्रयोक्त करते थे यूज करते थे प्रस अब बोस न अजिप्टियन प्रस देटिंग फॉम अबाउट फिप्टीन हंड़ बीसी एंड़ सर्वाइविंग मेडिकल वर्क औफ हीपोक्रेट्स अब डेफिनेशन ऑफ टॉक्सिकोलोजी के अंतरगातपन जानते हैं कि ब्रांच ऑफ मेडिकल साइंस का एक ब्रांच इस सब्द पर जोर देना टॉक्सिक सब्स्टेंस ठीक है टॉक्सिक केमिकल कमपाउंट मेकनिजम ऑप एक्सन फैटल डोस फैटल पिरियेट क्लिनिकल फीचर मैनेजमेंट पोस्ट मॉर्टम अपिरेंस केमिकल एनलिसिस एंड मेडिको लिगल आसपेक्ट इस टॉक्सिकोलो राग के जी साइंस का वो ब्रांच है जहां पर किसी भी प्रकार का कोई टॉक्सिक सब्स्टेंस मेंट क्या है । अब उसके द्वारा मरने के लिए कितनी मात्रा चाहिए रही होगी लाइक फैटल डोस क्या होगा और उसके द्वारा मरने के लिए समय कितना चाहिए रहेगा फैटल पिरियेट क्या होगा उसमें वो जो टॉक्सिक है उसको बॉडी में आने के बाद उसके क्लिनिकल फीचर्स क्या होंगे अब उस clinical features जो भी होंगे पैदा होंगे उसको management कैसे किया जा सकता है अब management भी नहीं हो पाई और मित्तिव हो गई तो उस toxic substance के कारण मित्तिव होने के बाद उसका post-mortem appearance कैसे मतलब उस poison से मित्तिव होने के बाद उस इंसान की dead body कैसे दिखेगी और मरने के बाद भी उसमें chemical analysis क्या क्या किया जा सकते है and उसका medical legal aspect क्या होगा like suicide होगा, accidental होगा, homicidal होगा, क्या होगा कैसे circumstances में मरा या मारा जा सकता है उसे तो यह सारी चीज़ों की जो detail जो study होती है वो कहलाती है toxicology अब scope of toxicology, more than 70% people belonging to rural India, the incidence of snake, scorpion bite, insect bite, etc are more common in this area India is an agricultural country, अब देखें आप 70-30 सथ से ज्यादा जो लोग है, rural India से है, ठीक है और इसके अलावा यहाँ पर गाहों में रहने वाले लोगों के साथ यह बहुत सारे incidence होते रहते हैं poisoning के snake है, scorpion है, insect white है, तो scope तो है इसका, आप rural area में इसका बहुत अच्छे से practice कर सकते हैं इसके अलावा, India is an agricultural country, green revolution, the population is highly exposed to poisonous agrochemical and pesticides यहाँ पर 70% जो people है वो गाहों में रहता है और agriculture पर depend होते हैं और agriculture में आज के rate में इतने ज़्यादा pesticides use किये जाते हैं और उनी pesticides को use करने के कारण से जो लोग उनी से affected होते हैं उन pesticides से affect होते हैं, the economical stress and failure of agriculture has resulted in a rising trend of suicide among the farmers बहुत सारे failures हैसे होते हैं agriculture करने के दर्मियान जिसके करन से वो लोग suicide भी करते हैं and high degree of stress in urban life is prime cause of suicide by taking pesticides pesticides के द्वारा भी suicide करना एक बहुत common चीज है आज के rate में ओके हाँ, so the toxicology are divided into many branches like clinical, pre-clinical, forensic, occupational, environmental बहुत सारे branches का अपने one by one कुछ देखते हैं तो first clinical toxicology आप ध्यान से पढ़िए को उसके word के उसके word से ही सारा चीज समाझ में आ जाएगा clinical toxicology लाइक जो क्लीनिक में काम आए या अपन एक treatment में काम आए ऐसा सो सकते हैं this is concerned with disease and illness associated with short term or long term exposure to toxic chemicals, its diagnosis and management, up to management only तो कोई भी toxic substance है अगर उसका exposure हमारी body में हुआ चाहे वो short term में हो या long term में हो तो उस exposure के कारण हमको क्या-क्या problems आएंगी उस toxic chemical के कारण हमको क्या-क्या problems आएंगी क्या clinical features होंगे उसके उसका diagnosis कैसे किया जाएगा और अगर diagnosis हो भी गया उसके बाद उसका management कैसे किया जाएगा अब नेक्स्ट आता है forensic toxicology अब नेक्स्ट आता है forensic toxicology अब नेक्स्ट जो होता है forensic toxicology अगर यह सब चीज होने के बाद भी उसके मित्य हो गए तो नेक्स्ट जो चीज है वो फोरेंसिक toxicology की बारी आएगी मरनों पराम्त जो भी चीजे होंगी उसकी बॉड़ी में से जो भी चीजे निकालना उसको chemical analysis करना कौन से सब्स्टेंस से मृत्ति हुई है उसको chemical compound क्या थे कैसा था कितने मात्रा में दिया गया था कौन से वे पे दिया गया थे सारी चीज जो होती है वो इसी जगहों पर काम करने के कारण जो टॉक्सिती जो होती है वो अक्युपेशनल टॉक्सिको लॉजी के अंतरगत आएगगे इन्वार्मेंटल टॉक्सिकोलोजी इस फिल्ड उफ इन्वार्मेंट्ट साइंस अग्स टॉडिई और इन्वार्मेंटल टॉक्सिकोलोजी जो होती है उसके कारण से एक पर्टिकुलर किसी इन्वार्मेंटल को क्या इफेक्ट हो सकते हैं या उन टॉक्सिन्स के किसी नदी नालेक हुए समुद्र में जाने पर उनका डारेक्ली और इन्डारेक्ली एफेक्ट हमारे उपर कैसे होगा हमारे इन्वार्मेंट पर कैसे होगा इन सारी चीजों को जो डील करते हैं वो होती है इन्वार्मेंटल टॉक्सिकोलोजी एक नया सब्द है Toxinology, Toxinology is an interdisciplinary and specialist area of toxicology which deals with specifically with naturally occurring toxins, their modes of action etc. Naturally occurring toxins जो होती है उसके बारे में जो deal करती है उसके बारे में जो study करती है उसको Toxinology बोला जाता है I think you understand dear ओके आज के लिए इतना ही आगे आने वाले classes में हम लोग और अच्छे से detail में पढ़ेंगे wish और उसके जो भी parts जो आएंगे उसके बारे में प्याती है इत्ततक है